देखे थे वो यह लिखें कमेंट करें जो नहीं देखे थे वो नो विटा इतना करने के बाद जब कलास खतम हो जाएगी तो तुम चैनल की प्लेलिस्ट में जाना या चैनल पर जाना वीडियो सक्षन में पार्ट नमबर 16 देख लेना उसमें सब अच्छे से बढ़ाया गया ह कि रिमेंडर थरम होता क्या है कैसे लागू करते हैं सब चिखाया गया है तो इसके पीछे की सभी कलास जरूर देखें आज तक 16 कलास हो चुकी है यह सत्रवी कलास है ठीक है गोपी चंद परांजल मुकेस बिपिन अरसद वर्तिका अभी सेख मुझे जहां तक लग रहा है कि अधिकांस बच्चों ने देखा था पिछली कलास ठीक है तो जो नहीं देखे थे वह चैनल पर है जाके देख लेंगे कोई अन्य हेल्प चाहिए तो नीचे हेल्प लाइन प्रस्न में आप सभी कलास नाइन्थ का NCRT मैथ याद रखना NCRT मैथ बुक खोल लो पेज नंबर बावन है अगर आपके पास रियल वाली NCRT है तब ठीक है राज्य पर आधारित NCRT या फिर किसी राइटर की अधर से NCRT पर आधारित होगी तो उसमें नहीं मिलेगा ले पताईए कि निमनलिखित बहुपदों में से किस बहुपद का एक गुड़नखंड X प्लस 1 है तो बच्चा निमनलिखित बहुपद में 5 से 6 बहुपद दिये हैं जिसमें तीफरा ये है हमें ये बताना है कि X प्लस 1 जो है ये छोटका हुआ जो है इसका बहुपद है वो गुड़नखंड है क्या है फैक्टर है जैसे कोई कहे कि सिद्ध करो कि तुम अपने पापा के बेटवा हो अब बता तुम कैसे सिद्ध करोगे मम्मी से पूछ के कैसे सिद्ध करोगे उसका भी कई लाजिक ह अगर साइंस की देख्टी में देखें तो DNA टेस्ट होता है वह से बोल चाले सामान इंसानियत में देखें तो मम्मी तो बता हुए कि किसके हो तो यहर किसी पर लागू होता है तो मतलब हमारा यह है समझने का कि इसमें कैसे समझेंगे वह तुम्हें एक अधर से देखो समझो मैथमेटिक्स में आते हैं एक छोटा सा और उदारन करते हैं अगर हम आपसे तुमसे पूछें इधर साइड देखो समझो कि बच्चा यह बताओ सिध करो क्या संख्या 22 का एक गुड़नखंड दो है या नहीं सभी बच्चे बोलो यास या नो बताओ आप लोग बताओ क्या संख्या 22 का एक गुड़नखंड दो है अगर है तो बोल दो यास नहीं है तो बोल दो नो बोलो है या नहीं है तो भैया ओ समझो यहां पर बाबू यह इसका गुड़नखंड 22 का दो जो है वो इसका गुड़ चाचा हो छोटू चाचा से भाग करेंगे इनको ऐसे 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 हाँ उपर से दो उतारेंगे दो एककम दो यह भी लपेट लेंगे सब जीरो आ जाएगा इनीले बनायेगा मतलब रिमाइंडर जीरो सेजफल जीरो अगर जीरो आ रहा है तो क्या है उसका एक गुलनखंड वो दी गई नंबर है अन्य था नहीं है ठीक है समझ रहे हो ना अच्छा यह बताओ तुम लोग सभी बच्चे ध्यान से समझो अगर मैं तुमसे बोलूं कि यह बताओ चाच्चा संक्या पैतालिस का एक गुडनखंड तेरा है बोलो कि देखो टॉपिक पर ही बात कर रहा हूं जब तक तुम पॉइंट को गहराई से नहीं समझोगे कुष्चन कुष्चन रटते रहो खोपड़ी पीटते रहो कुछ हिलने वाला नहीं है इफले समझ लो चाहे देशी उदारन से चाहे परदेशी उदारन से कैसे भी समझो तुम पॉइंट को समझो बस गोबिंद जी पेटा पढ़ाई कर लो पूस्पालता तू पॉइंट आफ रीडिंग कुनाल यादो मीना बर्मा राजकुमार तिवारी ठीक है बेरिकूर तिवारी जी बिसकर्मा जी ठीक है बर्मा ठीक है यह सरने में जो मैं बोल रहा हूं बत्रह से बोलना नहीं चीए क्योंकि आज का यूँघ बढ़ा कड़ पड़ स heard are नहीं है क्योंकि फ्लाने काका सेंकी पड़ती नहीं है पड़ती कैसे नहीं है इनको जब भाग करते हैं हम तेरा से यह कटेंगे पूरा-पूरा काएंगे ना तुम तो अलग बरादरी से हो बनेगा नहीं विए से बात समझे रहा हूं न ना को जगड़ा होता इनमें यह बराबर कभी भी zero होंगे नहीं तो अगर जीरों होंगे नहीं तो क्या है यह इसके गुणंखंड नहीं है तो भाई आहो बाबू ओ ये सारा इता सब्सक्रारा तुम्हें हम सुना रहे थे ना वो इसको समझाने केलीए इसको समझाने के लिए तो वही तरीका लाके इसमें ढकेल दोगे रजा इसमें क्या करोगे इस बहुपद को बड़े वाले बहुपद को इस छुटकाववा से भाग करोगे और अगर भाग करने पर से इस पर 0 आया तो लिख दोगे हाँ x प्लस 1 is a factor of polynomial p of x हिंदी में बोलोगे x प्लस 1 दिएगे बहुपद p of x का एक गुड़न खंड है यहाँ p of x का मतलब है यह पूरा यह p of x का मतलब क्या है यह पूरा इसका एक नाम रख दिया गया छोटा सा जैसे देखो कच्छा 10 में तुमारे 100 बच्चे है किसी का नाम पंक जाय पूर नी है किसी का इसा है किसी का चुन्नू-मुन्नू है बहुत सारे बच्चे है लग-लग नाम है थम्हें सबका नाम तो आप टीचर बोलन नहीं पाएगा वो क्या बोलेगा चलाफ नाइन वालने लोन दे आजा उजलती जलती समझ रहे हो ना यह तोड़ा लेगोज लग हो गई तो कलास नाइन्थ का मतलब सब आ जाएंगे ना तो उसी का मतलब यहां पर रखा गया P of x P of x का मतलब यह सब यह सब फिक है तो चलो तो बच्चों यहां पर यह भी समझना हमें कि अगर हम एक Nikki करेंगे वाया हो यह में कई तो लटक जाएंगा वह इसे वर जायेंगे क्योंकि यह होगा नहीं कि यह तोड़ा बड़ा हो जाएगा कि न तक रफी टरीका सरी है कि अ पूरा कहानी नहीं करने पड़ेगी इतनी बड़ी चलो सेज्फ़ल पर्मिये में पूरा कहानी नहीं करनी पड़ेगी इतनी बड़ी चलो मनोच समझ में आ रहा है मुकेश कुमार रूपेश अनूप चु राजपूद प्रिया सर्मा यादोजी गेमिंग नगा तरफ को आरा बिट्टा चलो आप यहां पर लिखेंगे सेसफल पर्मीए से लिखेंगे सेस्फल पर्मिये से यह मैंने मान लिया देखो यह एक्वेशन था इसको मैंने P of X के बराबर मान लिया जो छुटको हुआ था उसको Q of X के बराबर मान लिया छुटको हुआ का मतलब जो गुडनखंड कह रहा था उसमें है सब के बुग में दिया है देखो कि जो एक्स प्लस वन का सुन्यक है वो माइनस वन है क्या है? माइनस वन है अब इसी तरह से सेजफल परमिये की सहायता से ही हम आगे बढ़ेंगे हमारे में नीचे जगा नहीं है इस वज़ा से हम बगल में हल कर रहे है तो तुमारे में अगर जगा है चचा तो तुम बगल में नहीं करना नीचे ही करते जाना अब ये जो एक्स का बैलू है इसे लाके इसमें डखेल दोगे, पुट कर दोगे अगर ये जीरो हो जाता है, पूरा-पूरा तो कहोगे कि येक्स प्लस वन जो है, इसका एक गुणंखंड है और अगर जीरो नहीं होता तो गुणंखंड नहीं है तो चलो, प याफ वन निकाल लेते हैं जहाँ पर येक्स है, ध्यान ढो, ये येक्स है न, येक्स की जगा-1 चलो यक्स का घाच 4 है तो माइनस 1 का घाच 4 करोगे तुम जिसे बोलेंगे माइनस 1 का पावर 4 और फिर प्लस यह 3 है एक्स का पावर 3 है न यहां ध्यान दो यक्स का पावर 3 है न बाबू तो हिऊ्च्क की जगां पे माइनस वन रखो गे तो यह माइनस वन का पावर तीन हो जाएगा और प्ंद से वं इसकाई है यह तीन ऐसे ही रहेगा च्झ ऑप ओक न見て मैंस वन और फ्लस यह यह ओन यह पूरी कहांई है इनको हल कर लो सत्यम एजेंट गेमिंग पच्चा समझ में आ रहा राजा कुछ आ रहा है कि नहीं से देखे जा रहे हो बस आ रहा है ना चलो देखो बीच-बीच से सामने से हडता हूं तो तुम स्क्रीन साट ले लिया करो अब देखो भाईया वन का कितना बार भी तुम घात लगा दो वह वन ही रहेगा यह वैसे बुड़वा को चाज इतना में मिसरी दूद्गी पिला दो जवान नहीं होगा अब 16 साल के जवान हो जायेगा तो फिलाल किसोर अवस्ता में हो गया मान लो हां तो जो बुडवा बुडवा ही रहेगा चाहे इतना तेल मसाला लगाओ जैसे देशी कहावत है कूकुर दो यस बच्छिया नहीं बना तो वही तरह इसकी हाल है कि माइनस वन है या प्लस वन इसकी घात चाहे जितना लगा तो तुम इसका मान हमेसा वन ही आएगा चाहे जितनी घात इसकी कर दो यह लो कितनी घात कर दो इसका मान हमेसा वन आएगा तो यह चच्छा तो हमेसा वन ही रहेंगे यह कभी बदलने वाले हैं नहीं है अब देखो आगे समझो देखो तुम लोगों को हमारी कोशिस है कि नींद ना आए इसलिए थोड़ा मजा की अंदाज में भी बताना पड़ता है तुम सोने भी लगते हो न यह प्लस हाँ एक चीज यहाँ पर बहुत ही कोई भी नंबर है कोई भी नंबर है मानलो हमने वह नंबर को ए से मान लिया कोई भी नंबर है अगर उसकी घात बच्चा सम है क्या है उसकी घात कोई सम संख्या है जयान से समझ लो पढ़ना है आगे तो नहीं पढ़ना है तो फिर ऐसे पटकते रहोगे होगा कुछ नहीं तो अगर उसकी घाज सम संक्या बेटा अंदर में वो माइनस है चाहे वो संक्या 2 है 5 है 8 है 1 है कुछ भी है तो उसका जो फाइनल अंसर हमें सब प्लस में आएगा क्या आएगा प्लस में आएगा किबल यह समझो बाद बाकी नहीं ठीक है जैसे उदारण देख लो अगर माइनस वन का घाज चार है तो चार एक सम संक्या है तो इसका अंसर प्लस वनाएगा समझ रहे हो ना और अगर कोई एक संक्या मानलो ए है इसकी गाद बिसम है क्या है बिसम है जयान देना अंदर में संक्या माइनस होगी याद रखना इसको नहीं तो ऐससे कह दो सम बिसम है तो प्लस माइनस हो जाए नहीं अंदर में संक्या माइनस रहेगी जैसे यहां माइन कर लो कंठस्त कर लो दिमाग में बसा लो खोपड़ी में रख लो नहीं तो फिर इसी में कंफ्यूज हो जाओ गए इसमें जहाँ थोड़ा सा चिन्न मिश्टेक हुआ तुम गिरे साधानी हटी दुर गटना गटी एक चिन्न गडबड हुआ तुमारा उत्तर गलत हुआ फिर पेक चिन्न जैसे एक छोटी सी चिंगारी बहुत बड़ी बिल्डिंग को जला देती न वसे यहां एक छोटा सा चिन्न तुमारी कुश्चन माटी कर देगा इसलिए ध पर लो जादा ना उड़ो पड़ो अभी बहुद टाइम उड़ने का कर में देखो समझो इस तरह पर यह माइनस वन हो जाएगा और माइनस वन का तीन में गुड़ा करोगे बिटा तो बच्चा माइनस और प्लस यह माइनस हो जाएगा अब मैं फिर ना बताओंगा तुमे जाने दो जो नहीं समझ रहे हो तो फिर जाओ मुझे क्या करना है यह 3 हो जाएगा यह माइनस 1 यह प्लस हो अच्छा सभी बच्चे यह बताओ इस में से कितने लोगों को समझ में आ रहा है जल्दी बताओ इस में से कितने लोगों को समझ में आ यह बोलो यास या नो, यास या नो, बोलो, यह समझ में है सबको न, देखो बच्चा समझो, आएगा, ये तीन है प्लस में, ये एक है प्लस में, ये एक है, तीन दो पाँच, तो फाइनल में ये पाँच हो जाएगा, माइनस माइनस का जोड़ोगे, तो माइनस का तीन माइनस का यह चार फाइनल में आएगा वन किया बुद्ध देखों जो समझेंगे उन्हें तो आएगा अगे वह तुम्हीं नहीं समझेंगे उन्हें भगवान भी न शिखा पाए गा अभी तुमेरी यह एक आख देखर न पूरा देखो गये वी श्क्रीन साट ले लो चलो पूलता बहुत अच्छे बच्चे अचा अच्छ यह बताओ तुम लोग कलास को आदी शेर कर रहे हैं। वहर लाइक भी नहीं कर रहे हैं। इसका स्क्रेर शाट लो मैं इसका फाइनल आंसर कर देना मैं फिर तुम्हारा बताता हूं चलो क्लास को सेयर करो ऐसे मज़ा नहीं आ रही है दिल ना तोड़ो बाई एकदम एकदम ना तोड़ो देखो यहां पर लिखो यह इतना आ गया ना आब यहां पर लिखो चुकि क्योंकि सेजफल सुनने नहीं है आता हाँ उसके बाद लिख लेना मैं बोल दे रहा हूं आता हाँ X Plस 1 जीमख लोड़ो दिए गए बहुपद P का एक फुरन खंडर नहीं है समझ मैं है न एक बाद फिर से सुनना मैं बता दे रहा हूं यह अंसर लिखने के बाद छोड़ना मत लिखना जरूरी है लिखना जरूरी है देखो कया लिखोगे लिखोगे चूंकी ये चूकी का चिन्ना उपर दूठी बिंदी नीचे एक ठी सेस्पल सुनने नहीं है क्योंकि सेस्पल सुनने नहीं है आता हा X प्लस 1 दिये गए बहुपद P आफ X P आफ X का मतलब ये लिखना ये का एक गुड़न खंड नहीं है ठाप लो चलो इसको लिखने के बाद बाबू इस क्लास को सेर कर दो भाईया ऐसे मज़ा नहीं आ रही यार प्यारे जल्दी से आप लोग इस क्लास को सेर कर दो ना यार ऐसे देखो बिल्कुल मज़ा नहीं आ रही चलो सभी बच्चे सेर कर दो और एक चीज़ सुन लो भाई ये कलास परतेक साम को साथ बज़ कर पंदरा मिनट से अभी इस चैनल पे हो रही है बाकि इस कलास का टाइम है साम को साथ बज़े लेकिन चैनल अभी बदला है कुछ दिन के लिए तो इस वज़ा से थोड़ा सा मदलब टाइम आपका पंदरा मिनट बढ़ा है इस पर ठीक है वाकि हम पीवीर स्टडी लाहबाद पर साम को साथ बज़े लाइब आजाते है वहाँ आप लोगों को पकड़ के गिर्रा गिर्रा लाते है यहाँ चलो देखो बच्चा इसक्रीन साट ले लिया करो ठीक है इसक्रीन साट ले लिया करो क्योंकि यहाँ पर हम छापने का टाइम नहीं दे सकते हैं माफी चाहते हैं चापो के जब तक तब तक टाइम भी जाएगा तो वाट्स अप यादो जी आप आगे आपी का तो इंतजार था आईए ऐसे यार वो मुझे तो बनता है नहीं आईए आपका इंतजार था है ना लेकिन अब नहीं है अब खतम हो गया चलो क्योंकि आगे ना तो खतम हो गया यह आपका हो गया थर्ड पार्ट इसमें कब फोर नंबर कौन-कौन कर लेगा प्रणजलतिवारी कर लोगे बच्चा इकसरसाई 2.4 कुशन नंबर फाइस्ट का पार्ट नंबर फोर कौन-कौन कर लेगा बोलो हाँ कर पाओगे की नहीं रूबी दुबेदी लिख रही हाई ही ना बेबी यह बेबी का बच्चा पढ़ लो नहीं जान लो फिर आगे क्या होने वाला है पिर ऐसे दुजरन को बेबी बोलोगे अपना तब बेबी आएगा नहीं पढ़ लो जिससे तुम्हारा भी कुछ बेवस्ता हो जाए चलो कर लोगे ना देखो सिंपल सा जैसे इसको थार्ड वाला करें हो वैसे फोर वाला भी कर लोगे है जैसे थार्ड इंटरनेट डिस्कनेक्ट हुआ है यह सब इतने नलायक टाइप के वच्चे हैं कि मैंने क्या बोलूं एको लाइट नहीं है बहुत कम लाइट है बूच जैसे दिख रहा हूं ना मैं लाइट चली गई तोड़ा सा रुक जाओ एकह मैं आपकी बात सुन रहा हूं आप बिल्कुल परिशान नहाँ रहों सबगी बात सुन रहा हूं में तुम लोग का चैटिंग भी देख रहा बीच बीच में तुम को टोकprechen के घडsoon पढ़े लिए थान तो किसलिए में भयर हूं करना जिसको है उसका है नहीं जिनको पढ़ना है कोई बात ही नहीं हमारे जो टेकनिकल लोगों को ब्लाग करते जाऊ और तो जातीरस फालतू का कमेंटो मेंथ करें इने ब्लाग करते जाऊ अच्छा रहेगा मैं बता दढ़रा हुआ अब ब्लाग कर थी धर कोई दिक्कत भी तो लाइट चली गए थी इंटरनेट डिसकनेक्ट हो गया था अब फिर से हो रहा है ठीक है समझ रहो ना मुकेश को बलाक कर दो एकदम से पर्मानेंट मुकेश कुमार को पर्मानेंट बलाक कर दो बाई इनको दुबारान बलाक निकलना चलो तो यह आपका हो गया था थार्ड पार्ट हो गया था बच्चा फोर पार्ट पे हम लोग बात कर रहे थे कौन कौन कर लेगा फोर पार्ट आप लोगों ने बोला कि नहीं कर पाएंगे कुछ लोग कुछ लोग बोल रहें कर पाएंगे तो चलो हमारी तो जिन्म्मदारी हम तो करवाएंगे ही तो मैं 4 पार्ट भी करवा दे रहा हूं इसमें under root और लगा है तो यह root और देखके थोड़ी सी धाड़कन बढ़ रही है इसलिए मैं इसको करवा दे रहा हूं लिखो चौथा पार्ट लिखो बच्चा एक्स का पावर 4 सबी बच्च लिखो ऐसे मज़ा नहीं आ रही तुरंद लिखो एक्स की पार 4 ये एक मिनिट डुक्जा भाई 4 पार्ट कहा गया और नहीं है 3 है न रुखजा question देखने तो नहीं तो कुछ और हो जाएगा तो फिर तुम लोग कहोगे मिल नहीं रहा है यक्स का power 3 है minus x का square minus ये 2 plus under root 2 into x plus under root 2 तो बच्चों ये बताना है आपको क्या इस बहुपद का एक गुड़नखंड x plus 1 है बताएए आप लोगों को बताना है क्या इस बहुपद का एक गुड़नखंड x plus 1 है बोलो है या नहीं है ये को सारी परकिरिया वैसे ही करनी है सारा मंतर वही लगाना है बस किवल कुष्टन अलग हो गया है प्रस न अलग हो गया बाकी सब वैसे ही करना है समझ में आ रहा बच्चा मनोज सिंग तुम डाल डाल तौम पात पात समझ रहे हो ना मैं तुम्हारा हर एक कमेंट देख रहा हूं तुम डिलीट वहले कर रहे हो और मैं तुमको डिलीट करने वाला हूं चैनल से जल्दी देखो बहुत से बच्चे बता रहे है नो देखो बेटा कुछ अपने से कोशिस करो सभी कुछ होने वाला देखो फर्स्ट कोईशन में चार पार्ट था मैंने तुम्हें एक बताया दो बताया तीन बताया चौता तुम्हें खुच से करना है लेकिन मैं बताई हीत करूंगा इसको बहुत namun करूगा ठीम नहीं करूगा जो बच्चेmyल में चाहते हैं वो तीस एस तरह हो जाएगा अदेखो इसका कहार सि क्लस वनएक गुड़नखंड है या नहीं है तो सबसे पहले हम पीआफ यक्स के बराबर मान लेंगे । नीचे लिखेंगे डेसपल पर्मिये से पूराट डीटियल में कर रहाँ नोट कर Like Eye Of X X plus 1 अनाए तेंसपल पर्मिये इसको 0 के बराबर करते हैं यह हमारा सेसपल पर्मिये होता है इसका मान NX performance है तो तो बेटा ये एक्स का बैलू माइनस वन आएगा चिया आएगा माइनस वन आएगा समझ में आया अब यह माइनस वन है इसे दिये गए मुख्य भूपद में यानी बढ़का लंबा वाले में रख दोगे अगर सब 0 हो गया तो लिख दोगे एक्स प्लस वन दिएगे बहुपद पी आफ एक्स का एक गुड़न खंड है अगर जीरो नहीं हुआ तो लिख दोगे नहीं है बस इतना ही करना है तौरव अधित्य कुमार बेटा पढ़ाई कर लो अधित्य कुमार तुम्हें लाइश्ट वार्निंग है बच्चा नहीं तुम्हें न हम बहुत दूर बेजने वाले हैं इस कलास से पढ़ लो क्यों अपने माबाप के साथ साथ अपना भी बरबाद कर रहे हो अब क्या करेंगे यह मान हम यहां रख देंगे नेक्स्ट लाइन में करो इसके नीचे जगा है तो कर लो नहीं तो आगे करो क्या करोगे पी आप माइनस वन इकोल उधर नहीं दिख रहा होगा ना मुझे लग रहा है मैं एक बार में नहीं दिखा सकता हूँ क्या दिखा दूँगा ठीक है रुको समझो यहां से थोड़ा सा रुको कि उधर साइड में थोड़ा कम जगह है मुझे गर और इसे कीचना था ठीक है मैं यहां से करता हूँ तो देखो बच्चा उसकी बाद यहां करो जहां जहां पर यक्स है यह मुक्षी क्यों सने ना या इसको लेलो यह भी वही है यह मुखी question है यह की जगापे हर जगा minus 1 रखोगे क्या रखोगे minus 1 रखोगे x की जगापे तो पिया आफ minus 1 यानि x का cube मतलब minus 1 का cube minus देखो यहाँ minus लगाओ रिड का चिन्द यक्स का स्क्वायर का मतलब माइनस वन का स्क्वायर और माइनस पोश्टक के अंदर बेटा यह है थोड़ा सा मीटा हुआ है फिर से ले लो चलो टू प्लस अंदर बुट टू है बुक लिए हो तो तुम्हें दिखी रहा होगा इसमें तो कुछ करना है नहीं यह जैसे है इनको ऐसे लिख दो यहां पर यक्स है तो यक्स की जगबंतर माइनस वन यह रहुझा होगा और प्लस अंदर बूट इसको हल करना है पूरा जहां तक दिख रहा है मुझे यह बताओ क्या इसको हल करने पर 0 आएगा कि नहीं इसको हल करने पर 0 आएगा कि नहीं आएगा देखो समझो अगर हम माइनस 1 का क्यूब करेंगे अभी अभी मैंने concept बताया था पिछले class question में तो यह इस इसका answer माइनस 1 आएगा कैसे आएगा अभी मैंने थर्ड पार्टर बताया है अब यह माइनस 1 का स्क्वाइर करो बिटे तो प्लस हो जाएगा और बीच में माइनस है तो यह माइनस ही रहेगा इस तरह से यह आपका इतना बनेगा और यह माइनस 1 इसका गुड़ा ऐसे ही कर द देंगे हम इनको थोड़ा थोड़ा इदर खीचते लाओ जगा है तो फिर छोड़ो मत अच्छा एक बात बताओ सभी बच्चे क्या यह जीरो आएगा कि नहीं आएगा अब बताओ क्या यह सुनने आएगा कि नहीं आएगा हल करके भाई कर लो नहीं आरा मुझे क्यों परस जायेगा आपका और वन का इसमें multiple करना अंदर में इंद माइनस हें भाई यह माइनस Trick क्या होतार फर्जी यह लिख दो यह 0 के बराबर नहीं आएगा मैं इसको हल नहीं करूंगा इस पर टाइम बेस्ट करने से कोई मतलब है नहीं ठीक है तो इस पर तुम छोड़ भी सकते हो अगर तुम्हें पता चल गया कि जीरो नहीं होगा नीचे लिखोगे आता हां आता नहीं ऐसे लि लिखो जो में लिख बोल रहा हां लिखो कि यहां तक करने के बाद में नीचे लिखो त्यूकि सेसफल सुने नहीं है और आ जब कि अद्यां एकस प्लस उन ऐसे प्लस वंड ऐसे लिए गये वह पड उछके बार लिखना यह फी आफ एक्षै का एक गुड़न खंड नहीं है बस हो गया चूकि सेस्पल सुने नहीं है आता हा एक्स प्लस वन दिये गए बहुपद पी आफ एक्स का एक गुड़न खंड नहीं है यूके गेमज बेटा पढ़ लो पढ़ लो बेटा पढ़ लो राजा पढ़ लो ओकेस मीना वर्मा एजूकैसनल गेमिंग गोपी चंद कुछ समझ में आ रहा गोपी चलो इसको मिटाता हूँ ठीक है स्क्रीन साथ ले लिया करो मैं सामने से बीच बीच में देखो हटता रहता हूँ जैसे मैं सामने से हटूं कुछ भी लिख करके उसका तुरंत स्क्रीन साथ ले लो जो मैं बोलता हूँ लिखो फिर पूतना ही लिखा करो साथ में बस बाकी स्क्रीन साथ ले लो जब कलास खतम हो जाए तो बाइट के लिखो प्यार से अराम से ठीक है गूड एनस अब कुछ चले चलो ठीक है अगर आप नाइंथ में नहीं है तो आपको नोट करने की वैसे जरूरत नहीं है फिर भी लिख लें तो कोई दिक्कत नहीं है देखिए कुईशन नंबर सिकेंड अचा एक बात बताओ इसमें से कितने बच्चों के पास NCRT बुक है जो मुख NCRT है मैं एक पोलिंग करूँगा आपसे निबेदन है कोई जाएगा नहीं बस एक मिनट के लिए मैं पोलिंग करूँगा एक मिनट के लिए हां थोड़ा से रुख जाओ मैं एक कुश्चन पोस्ट कर रहा हूं उस पर आप लोग यह से नो करना क्या आपके पास N-C-E-R-T चाहे वो इंगलिस में हो या हिंदी में बुक है हाँ देखो जिनके पास में कोई प्राइबेट की बुक होगी NCRT पर अधारित होगी वो नो करेंगे ठीक है वो क्या करेंगे नो करेंगे आप लोग बताओ क्या आपके पास NCRT बुक है मैंने एक पोलिंग किया सायद पता नहीं कोईश्चन गया कि नहीं गया है ठीक है तो बेटा सभी जल्दी से वोट करो यास या नो आपके स्क्रिन पे कोईश्चन आया होगा उसमें आपको यास या नो पर क्लिक करना है अगर आपके पास मुख NCRT है तब ही अस करना अगर मनोहर वनोहर प्रकासन है राजीव प्रकासन लक्षमी प्रकासन है तो नो करना हाँ लेकिन समझो मतलब पाठे करम सब में वही है बेटा ठीक है हाँ मैं इसलिए ऐसा बोल रहा हूँ कि जिनके पास तो मुख NCRT उनमें डारेक्ट मिलेगा मुख NCRT वालों में से डारेक्ट कुश्चन मिलेगा डारेक्ट मैच करेगा कुश्चन क्वाइंट घाद नंबर सब मैच करेगा लेकिन जिनकी प्राइबेट बुके हैं अलग तरह की राइटर की उनमें थोड़ा सा आगे पीछे होगा समझदार लोग कर लेंगे उसमें भी तो मुझे लग रहा है सो बच्चों ने ओट कर अभी तक सो बच्चों में से लगबग 80% NCRT वाले हैं ठीक है कुशी की बात है उनके बुक में डारेक्ट मिल रहा है चलो ठीक है संतुष्टी की बात है चलो ठीक है बच्चा बहुत अच्छे बेरी बेरे गुड बेरे गुड ठीक है तो यह आपका एकसरसाइज 2.4 कलास नाइन्थ का NCRT बुक का बेटा फास्ट कोजिशन हो गया 2nd QUESTION पढ़ो आप लोग 2nd QUESTION पढ़ो सभी बच्चे जल्दी पढ़ो देर ना करो चलो पढ़ो 2nd QUESTION पढ़ो क्या लिखा है 2nd question किसी लिए तो पूछा बुक लिए हो कि नहीं हो चलो 2nd question पढ़ो देखो क्या कहता है कहरा कि गुड नखंड पर मिये लागू करके बताईए इस्थितियों में से परते की स्थिति में जी आफ एक्स जी आफ एक्स पी आफ एक्स का एक गुड़नखंड है कुछ समझ रहे हो चच्छा लोग कोश्चन नंबर सिकेंड पढ़ो किताब लिये रो तभी समझ में आएगा अभी न किताब के पल ले ना पढ़ेगा की खाली आत तो बिलकुल नहीं आना आ कहता है की गुड़नखंड परमिये मतलब فारेक्टर थे और मैं अपलाई करिये करें और बताइए किनि मेलिकित स्थितियों में से पर टेक स्थिति में टी सब्सकर इसेर्च इसे जी आफ एक्स बोलते हैं कि मालते अप्ड allowed नेек of यक्सका एक गुडंखंड और को सिब्सकुराइण करे हो पहले को इस चन में ना उतना यह में करना है तब कुछ हुआ ही करना है तब कुछ हुआ ही करना है रूपेस को बलाक कर दो भाया है रूपेस को बलाक कर दो एकदम से बलाक कर दो इसे अब दुबारा से अन बलाक नहीं करना यह नलायक पता नहीं कैसे पैदा हो गया इस यह नहीं पढ़ेंगे क्योंकि अपनी जिन्दगी यह पहला ही बेच चुके है तो सारी परक्रिया वैसे ही करना है चलो ठीक है बात करते हैं कुष्टन पर आते हैं मुख्य पॉइंट पे देखा बेटा यहां पर कुष्टन जो दिया है ना पहला पार्ट यह पी आफ यक्स दिया है रिखो फट अपट के 2x का क्यू प्लस एक्सीं स्क्वाईर मैनस बंस दो यक्स का ट क मैनस प्यक्स का स्क्मार माइनस ङॉफ्ट यह न nearmus 1 और दिया है यह क्या दिया आपका यह पी आफ एक्स दिया है क्या दिया भाईया यह पी आफ एक्स दिया बावू कि इसमें जी आफ एक्स भी दिया है कि एक्स प्लस वन दिया है कि गुड़नखंड परमिये लागू करो अब भागफल वो सेसफल परमिये भूल जाओ वो गई पुरानी कहानी अब एक नई मुसीवत है उस मुसीवत का नाम है गुरंखंड परमिये मैं बताया हूँ कि नहीं तुम लोग को नहीं सेखना है तभी आगे बात कर पाओगे तभी आगे बात कर पाओगे देखो पहले कोई नियम विधान उसे तुम समझोगे ना तभी तुम आगे उसको अपलाई करोगे तुमको पता ही नहीं क्या है तो कैसे जानोगे कोई कहे कि बाया जाओ फलाने अंकल को बुलाए लाओ अब तुम फलाने अंकल का थोबड़े नहीं देखे हो किसे हैं तो किसको बुलाओगे नहीं बुला पाओगे ना पहले उनको देखोगे पहले सीखोगे तब जान पाओगे कैसे होगा चलो यह कुश्चन तो बाद में होगा फेले अब तुम लोग हेडिंग डालो बेटा है यह बहुत इंप्वार्टेंट फैक्टर है समझे लो हां गुड़न खंड परमिये फेरिंग डालो पंटी बबली पढ़लो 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 अपच नहीं करेगा पढ़लो मुझे लग रहा ज्यादा टाइम हो रहा है गुड़न खंड परमिये लिख लिया अरे यह बीगा हुआ है यह आँपे रूपेश दास बेटा तुम दूसरी आडिस आ गए तो बच्चा हमारे पास बहुत सारा आप्सन है तुम्हारे जैसे इना लाइकों को बला करने का चलो ठीक है गुड़न खंड परमिये लिखो कोश्टरक में लिखो फैक्टर थेवरम लिखो फैक्टर थेवरम क्या लिखोगे कि भाइक्टर थेवरम कैसे होगा इस्पेलिंग साही है थेवरम ऐसे होते हैं बड़न खंड परमिये कितने बच्चे जानते हैं बोलो यास या नो रजनेश को भी बला कर देंगे अभी डांट वरी रजनेश बेटा सुधर जाओ जहां भी हो तुम जहां भी हो सुधर जाओ नहीं तो हमारी नजर पड़ेगी न तो गड़बड हो जाओगे पड़ लो यार क्यों बरबाद कर रहे हो अपने आपको भी और घरवालों के सपने सब कुछ क्यों मट्टी में मिला रहे हो क्यों आखित चाहते हो एकदम से बरबाद कर देना पड़ लो देखो गुडनखंड परमिये क्या होता जैसे भागफल परमिये है उसी तरह से गुड़नखंड पर्मिय है इसमें थोड़ा सा अंतर होता है जादा नहीं होता है उसमें सेजफल मुख्य रूप से पॉइंट होता है इसमें सेजफल होता ही नहीं है बस मतलब एक बंदर है पूछवाला और एक बूदेंग पूछवाला इनसान है बस इतना अंथर है फाकि सकल बनावट सब ओई है ठीक है चलो ठीक है तो बच्चा गुडनखण परमिये क्या है किताब लिए होना सबी जो बच्चे किताब लिए हैं किताब खोलो किताब खोलो मैं पेज नमबर बता रहा हूं उस पे देखो लिखा है उसे देखो गे तब बहतर होगा बच्चा किताब खोलो किताब में देखो किताब में देखो पेज नमबर 48 ठीक है पेज नमबर 48 खोलो वहां पर तुम्हें मिल जाया का गुड़नखंड पर्मिये बोलो है की नहीं यहां से समझो अगर हम मोटा मोटा बात करें तो गुड़नखंड पर मिये तो सिर्फ इतना ही है कितना है पी आफ एक से इक्वल e x minus a और into q of x ये गुणनखंड परमिय सिर्फ इतना ही है लेकिन इसकी पूरी कहानी आपको मुझे समझाना पड़ेगा नहीं तो तुम इससे कुछ समझ में ना पाओगे इससे कुछ ना समझ पाओगे और इसका परियोग भी तुम्हें कुछ न में डारेक्ट ऐसे नहीं करना है इसके लिए तुम्हें क्या करना पड़ेगा पूरा कंसेप्ट सीखना पड़ेगा अच्छे से तब ही हो पाएगा ठीक है तो गुणनखंड परमिय आप लोग हेडिंग डाल दो और आज का टाइम उसे लग रहा आठ बच गया पैतालिस मिनट कलास हो गई है ओबर होता है तो बच्चा कल इसको करवाएंगे ठीक है ना आप लोग एक्साइटेड हो मुझे पता है कोई दिक्कत नहीं है बिल्कुल टेंसन मतलो डांट वरी तो बाबु इसको कल हम करवाएंगे गुड़नखंड परमिये आप लोग याद रखना जैसे कलास में आना गुड़नखंड परमिये करना तो आप यह बताओ कल की कलास कौन कौन देखा था कल की कलास सब लोगों देखे थेक नहीं कि अधा कुछ बच्चे जो कमेंट नहीं कर पारें तुम चैनल सब्सक्राइब कर लो जिससे कमेंट कर पाओ इस पोर्ट गेमिंग पढ़ाई कर लो रजा पढ़ाई कर लो अच्छा रहेगा सचीन काय को परिसान हो तो बंद करा जाए कलास फिर अच्छा एक बात बताओ कौन कहां से जुड़ा है जल्दी बता दो बहुरा मज़ा आता यार अपना जिला बता दो और राज्य कौन सा है जल्दी बताओ जैसे कलास आपकी परियाग राज उत्तर परदेश से होती है कलास परियाग राज उत्तर परदेश से होती है आप अपना जिला राज्य बताओ चलो मैं थोड़ा सा तुम से यहां पर बात करता हूं मतलब कि वह क्या है डेली सारी कलास की लिंक के लिए और पीडियाप क्या है PVR study अगर तुम्हें यह नहीं पता कि यह क्या है टेली गराम चैनल का इसे ज्वाइन करते हैं यह सब तुम्हें कुछ नहीं पता है अगर तो तुम्हें काम करो मैं एक लिंक दे रहा हूं कमेंट बाक्स में उस पे जा करके तुम तुरंट देख लो अगर तुम्हें नहीं पता कि टेली गराम क्या है टेली गराम चैनल कैसे ज्वाइन करते हैं तो मैं एक लिंक दे रहा हूं उस पे क्लिक करके जाके तुरंट देख लो और ज्वाइन कर लो जितनी भी class चलती है इसमें सब की link मिलती है तुमें ठीक है सारी class की link मिलती है इसपे telegram पे सारा pdf फाइल मिलता है सारा notes मिलता है ये link जो दे रहा हूँ इसपे click करके जा के देख लो कि telegram channel क्या है ठीक है जा के देख लेना सभी बच्चे description में भी link मिल जाएगी number नीचे चल रहा उस पर contact करना चलो तो मैंने जो question पूछा था उसमें उत्तर आया है रभी आदव मेटकर नगर UP से हैं और उत्राखंड के कोटवारा से हैं सोहल सोभा आसवाल सिंग्रोली मद्ध पर्दे से दिली भाई है वहीं आदव जी है पगवानपूर से मालूम नहीं कहां से हैंगे उत्तर पर्दे से कुनाल है देखो बेटा जिला राज दोनों बताओ तभी मैं बोलूँगा नहीं बोलूँगा नहीं ताक्षी आदव पुद्धोग नगरी कानपूर से है इविः के बिहार के कटिहार से मसूद आलम है यमपी की रीवा से परंजलति भारी है हिमाचर परदेश के डिस्टिक मंडी से प्रिया सर्मा है और मध्द परदेश के पनना जिले से अफीसियल प्यूस है वहीं इटावा उत्तर पर्देश से विपिन कुमार जुड़े हैं बांका के बिहार जिले से पढ़ रहे हैं सुभम कुमार जतिन राजपूत जी अलीगड उत्तर पर्देश से हमारे साथ जुड़े हुए हैं और अगर हम नीचे आगे बढ़ते हैं आधित कुमार को बला करने के बाद हरसित कुमार है विअर के मुजबफर पूर्ज से जुड़े हुए हैN वीपिन जी यू पी के गोंडा से हमारे साथ जुड़े हुए है और अगर आगे बात करते हैं तो हमारे पडोसी हैं बंदप प्रयाग राज से सिवं कुमार नाब्या यूपी कानपूर से हैं राइबरेली से राज कुमार तिवारी जुड़े हुए हैं वहीं पटना से बिकरम जी जुड़े हुए हैं मतलब यूपी बिहार एंपी राजस्थान दिल्ली यही से बच्चेए न और उत्राखंड वाले भी हैं बाही नहीं नहीं और भी है जारखंड वाले भी है जारखंड के देव ग़र से रूपेश हैं यस जी चित्रकूर्ट उतरपरदेश से हैं सचीन को बुला करने के बाद आगे बढ़ते हैं जारखंड के लोहर दगा ये तिन के गाओं का नाम है बाई गाओं का नाम मत लिखो परसांद कुमार भी पर्याग राश से हैं बगल से पडोसी हैं वहीं यूपी के आजमगण से मनोज यादो जुड़े हैं बिहार के छपरा से अभी से कुमार हमार साथ जुड़े हैं बहुत अच्छे अभी सेग जी पेरी गुड ने आपको टाइम दिया थोड़ा होल्ड किय क्या है क्योंकि तुम लोग ज्यादा इकठा कमेंट करते हो इसलिए यादो जी यूपी के आजमगण से हैं जारखंट से गोपी चंद यादो है रभी यादों बेटकर नगर बेटा एक के बार बताव बाबू एक बार कमेंट कर दिया दूबार ना करो यार नहीं तो अगल उत्रपर्देश के महराज गंजले से जुड़े हुए हैं रूपेश पंडे स्वरी राजदी पंडे पस्ती उत्रपर्देश से हैं पुषकर पंडे जुभम पर्याग राज उत्तर परदेश से हैं 36 गड़ के जिला का नाम इन्हों नहीं बताया इनका नाम है रीनू खीना साउ वहीं रीनू यूपी और आया से जुड़ी हुए हैं और यूपी के हरदोई से जुड़े हुए हैं इनका नाम है सिकंदर राज उत्तर परदेश के भलरामपूर से पढ़ाई कर रही हैं रूवी दुवेदी और कानपूर यूपी से सत्यम जुड़े हुए हैं कितावा उत्तर परदेश से विपिन कुमार आयुसकार राय उत्राखंड से हैं पुजा सिंग मौ उत्तर परदेश से जुड़े हुई हैं पेटा सचिन तुम्हें बलाक निकरा न मैं मेरी गलती हो गई ना चलो तुम्हें बलाक कर दिया परताबगण के उत्तर परदेश से अधित दुबंसी है राजकुमार तिवार यूपी के राबरेली से हैं सिवम जी लाबाद से हैं यह जो दुबारा कमेंट कर रहा ना यह गड़वड है इसे अब और ज्यादा धीमा कर देता हूं जिनको जाना है हमारी कोशिस है हर कोई बच्चा खुस रहे मतलब उसका कमेंट पढ़ा जाए तो भाई अब तुम्हारा कमेंट में 180 सिकेंड के लिए रोपूँगा क्योंकि तुम लोग बहुत जादा कमेंट कर दिये के बार में मैं पढ़ नहीं पा रहा हूँ कुछ बच्चे दुबारा कर रहे हैं कुछ का नंबर नहीं आ रहा है ठीक है गोरकपूर से आजय गेमिंग है प्रिया सर्मा रजनेस को बला कर दिया जाएगा ठीक है लोगों का इंट्रेस्ट कम हो गया बहुत से बच्चों के नाम बोल दिएक बहुत से बच्चे चले गए तो class का time over हो गया है मैंने तो ऐसे ही थोड़ा सा मजय के लिए आप लोगों से पूछा थोड़ा अच्छा लगता है कि आप लोग कहां से जुड़े हुए कहां से पड़ रहे ये थोड़ा सुन्ने में अच्छा लगता है कि हाँ भाई इतने बच्चे इतना जगह से जुड़े हैं वर्ट सब याद हो तुम कहा हाँ कर रहे हो हाँ तुम्हें कौन सी मुसीबत आई है मैंने तो कुछ पूछा ही नहीं कि हाँ करो मोहित कन्योज उत्तर प्रदेश से जुड़े हैं तो बंद करते हैं आज की कहानी यहीं पर खतम होती है अभी बहुत सारा काम भी करना है नो बजे रात में फिर से लाइब आना है हमारी कोशी से कुछ नो कुछ मिलेगा आपको रात के नो बजे से ठीक है तो सभी बच्चे रात के नो बजे आओगे कि नहीं बताओ और इस कलास को लाइक करके जाना भी न लाइक किये नहीं जाना बटा है ठीक है रटी एक स्रीकांत नवादा बिहार से जुड़े हैं देखो मैंने एक बार जिसको तीन मिनट के लिए रोंका सब गयब हो गए रीजन है ना बार बार वही कमेंट कर रा था एक है बच्चा नवाब गंज से जुड़े हैं बाई परसांद ठीक है सागर मद्य पर्देश से भी जुड़े हैं इनका नाम है मूनीज दूबे राजस्तान के भिलवाडा से यल्यस जी जुड़े हुए हैं उसकर पांडे के यहां बारिस हो रही है बहर है यह तैर रहे हैं अभी पानी मे चलो ठीक है तो बहुत बहुत धन्यवाद बच्चों आप सभी को बहुत बहुत थेंक्यू रात के नो बज़े से आप फिर से लाई बाना पी बीर स्टेडी लहाबा चैनल पर वहां पर आपको बेसिक कांसेप्ट सिखाया जाएगा बिलकुल सुरू से गडिद ठीक है आज के लिए इतना ही बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी को बंद करते हैं फिर जैहिन साथियों बिलकुल को